अस्सलामुअलैकुम, welcome to Amna's Reaction. कैसे हैं आप सब? चलिए जनाब स्टार्ट करेंगे अपना रिव्यू, अपना रिएक्शन वीडियो और स्टेप बाय स्टेप आपके साथ चीज़ें क्लियर करते चले जाएंगे। आज मैं बात करूंगी जो dd की दुल्हनिया है ना उसकी वीडियो पर। वो गई हुई है ओकाड़ा अपने सब्सक्राइबर्स के घर, यानी अपने हस्बैंड के सब्सक्राइबर के घर, मे बी उसके भी सब्सक्राइबर हों क्योंकि दोनों ही यूट्यूबर हैं, dd और दुल्हनिया। तो वो लोग वहाँ पर मौजूद हैं और मैंने dd की कम्युनिटी देखी थी, वहाँ से उस लेडी का चैनल भी शेयर किया है dd ने, जिनके घर पर वो गेस्ट मधु हैं। तो मैं सोच रही हूँ कि पूरी दुनिया एक तरफ एक मर्द को अ, इतना बुरा कह रही है, उसका जो कैरेक्टर है वो इतना भयानक निकल के आ रहा है। इवन यहाँ यूट्यूब पर एक जो लेडी है जिसके आप चैनल उठा के देख लें तो उसके चैनल पर सिर्फ और सिर्फ ना अ, सौतन, तीसरी बीवी, चौथी बीवी, हस्बैंड का पोज में उसको मारना, मतलब उसकी यही कहानी है। और उसने तो dd के बारे में ये भी लिखा था काश वो उसे पहले मिल जाता, मतलब उसने हर कोशिश करके दे, अ, देख ली। वही अ, जिसकी कि वॉइस dd ने अ, भी चलाई थी और ख़ुद उसने भी चलाई थी। और dd ने एक सेंटेंस पूछ लिया था कि तुम्हारी कास्ट क्या है, और ये पूछना जो है वो फ्लर्ट में आ गया था। खैर जनाब dd फ्लर्ट होगा इसमें अ, मैं क्या कह सकती हूँ, मैंने अपने आंखों से उसे किसी के साथ यहाँ पर फ्लर्ट करते नहीं देखा, ना ही मेरे पास कोई ऐसे वैलिड जवाज़ है कि मैं उसके किरदार पर यहाँ उंगलियाँ उठाने बैठ जाऊँ। अ, तो मैं ये काम नहीं करूँगी। यहाँ पर जो चीज़ें इन डिस्कशन है ना, बस उसकी बेसिस पर अपना एक एनालिसिस रखूँगी, क्योंकि अगर औरत के किरदार पर बोहतान लगाना गुनाह है तो इसी तरह से एक मर्द के किरदार पर जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं उसके साथ एसोसिएट करना, ये भी जो है गुनाह है, बराबर का गुनाह है। दोनों जो हैं वो यकसा अ, गुनाह में आते हैं और बग़ैर देखे बग़ैर जाने जो है मैं नहीं इस रेस में शामिल होना चाहती, इसलिए अपना रिएक्शन जो है वो मैं एक अलग ट्रैक पर लेकर चल रही हूँ ताकि जो चीज़ों का एक और पर्सपेक्टिव है वो आप लोगों की समझ में आ सके। ठीक है जनाब, इतनी लंबी तमहीद बांध ली मैंने। चलें जी बात करती हूँ मैं, जो दुल्हनिया है वो जो है एक उसने वीडियो बनाई और कहा dd Karachi के लिए निकल गया या चले गया। वैसे मैं एक बात बोलना चाहती हूँ, dd का कहना था कि dd को कैप्शन लगाना नहीं आता, थंबनेल लगाना नहीं आता, वो गूगल ट्रांसलेटर या जो गूगल एक माइक है उसकी हेल्प लेकर वॉइस ओवर करके जो है सेंटेंस लिखता है, फिर कॉपी करता है, फिर उसे थंबनेल पर और कैप्शन में लगाता है। बट जो dd की न्यू दुल्हनिया हैं ये तो इतनी काबिल हैं कि इनको यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब और पता नहीं कौन-कौन से कॉलेजेस जो हैं स्पेशली ऑफ़र करते हैं कि मैडम आइए और हमारे कॉलेज का इंतज़ाम आप संभालिए। तो खुदारा अगर आप इतना कह रही हैं ना तो कुछ जो बुनियादी स्पेलिंग्स हैं उसको सही लिखा करें। पता है क्या, बहुत सारी स्पेलिंग्स मैं भी रॉन्ग लिखती हूँ और वो ऑन पर्पज़ होती है, उसका रीज़न है कुछ जिसकी वजह से मैं उसको रॉन्ग कर देती हूँ। लेकिन जैसे चलेगा अ, ये सारी चीज़ें और बहुत सारी और भी चीज़ें हैं जो मैंने देखी हैं आपके थंबनेल पर, तो मैंने कहा मैं उसको भी यहाँ पॉइंट आउट कर देती हूँ ताकि अगर आपका ध्यान उधर नहीं है या आपका थंबनेल खुद dd बना रहा है तो आप एटलीस्ट उसको एक बार चेक ओवर तो कर लें कि आपकी जो काबिलियत है उसके अकॉर्डिंग वो थंबनेल बन भी रहा है या बस ऐसे ही है ना, ताकि पता चले लोगों को। खैर जी, यहाँ जो दुल्हनिया साहिबा हैं, हाँ, ये अ, बैठी थी और वेटिंग जो एरिया है वहाँ बैठकर ये कह रही थी इनकी आँखें बिला वजह सूजी नहीं रहती बल्कि ये रोती रहती हैं और बहुत रोती हैं और रो के दिखाना नहीं चाहती हैं कि यहाँ पर बैठकर वो रोएँ और दुनिया को रो के दिखाएँ। उन्होंने कहा कि जो लोग रिएक्शन देते हैं दें, अ, उनका राइट है रिएक्शन देने का। यही तो बात है, यहाँ पर सबको रिएक्शन चाहिए अपने ऊपर, लेकिन जो वैलिड चीज़ है ना उसको यहाँ पर अपनी ज़ात में कोई करेक्ट करने के लिए तैयार नहीं है। बस यहाँ पर शुरली छोड़नी है और उस शुरली को पकड़ के सबने धुरली बनानी है और उसके ऊपर रिएक्शन देते जाना है। ठीक है जनाब, तो इन्होंने कहा इनके लिए हस्बैंड का नाम ही काफ़ी है। बीबी अगर आपको हस्बैंड का सिर्फ नाम चाहिए था तो नाम तो पहले भी आपके जो मरहूम हस्बैंड थे उनका आपके साथ था ना, उनकी आप बेवा थी। आपने शादी की है इंसान के साथ के लिए, अपनी लाइफ को बेटर बनाने के लिए ना, तो इस चीज़ को तो एटलीस्ट ऐसे मत बोलें। लोगों को नज़र आ रहा है कि आप लोग जिस तरह से रह रहे हैं, लाइफ गुजार रहे हैं, वो सब लोग यहाँ देख रहे हैं। पहले आपने इस हकीकत को छुपाया कि जो बच्ची है वो आपकी बेटी नहीं है। अब जब सारा ढिंढोरा खुल गया, आपके निकाहनामे से खुद आया हो गया, तो आप कह रही हैं यस आपकी बेटी थी और वो बहुत मुश्किल टाइम था, बहुत मुश्किल टाइम था। वल्लाह आलम बिस्सवाब क्या था क्या नहीं था। यहाँ तो हर रोज़ एक नई कहानी आती है। बहरकैफ आपका मसला आप जानें, लेकिन अ, आपने इस चीज़ को पहले छुपाया फिर बताया, इसका क्या रीज़न था, इसकी क्या लॉजिक थी, आपने ये नहीं बताई है ना। ये भी बता देती तो ज़्यादा बेटर होता। खैर जी, अ, फिर आपने कहा कि आपके ऊपर बहुत गलत बातें कर दी जाती हैं और बहुत बुरे नामों से आपको पुकारा जाता है, आपको बहुत बुरे-बुरे कमेंट्स आते हैं। तो मैं ये सोच रही थी बीबी आपको कहाँ कमेंट्स आते हैं, आपका कमेंट सेक्शन तो ऑफ रहता है, dd का कमेंट सेक्शन भी ऑफ रहता है, तो वो कौन-सी जगह है जहाँ पर जो देखने वाले व्यूअर्स हैं वो आप लोगों को जाकर कमेंट कर रहे होते हैं, ये मैं नहीं समझ पाई। आपने कहा कुछ अच्छी बहनें भी हैं जो बहुत पॉजिटिव कमेंट करती हैं, वो कहाँ कमेंट करती हैं मुझे ये भी समझ में नहीं आ रहा। कोई अलग से आपने कैटेगरी लगाई है क्या जो कि सिर्फ कमेंट सेक्शन उन्हीं लोगों को विजिबल है और हम लोग जो आम लोग हैं वो देख नहीं पा रहे हैं। खैर जी, फिर क्या था, देखें यहाँ पर मेरा एक चीज़ पर सबके साथ इख्तिलाफ़ है, वो जो अजीबो-गरीब आपके नाम रखे गए हैं ना, मैं उसे पसंद नहीं करती अ, बज़ाते खुद, और यही चीज़ मैं Ayesha के हवाले से भी पसंद नहीं करती थी, मैंने पहले भी बोला था। खैर सबकी अपनी चॉइस है, अपनी मर्ज़ी है, अपनी ज़बान है और अ, कोई इस सिलसिले में कुछ नहीं कर सकता क्योंकि जो आपके शौहर नामदार हैं ना मौजूदा वाले, इन्होंने भी बहुत बुरी-बुरी बातें जो हैं वो लोगों को कही हैं और अ, तहम्मुल जो है वो उसे रखना चाहिए। एक हद तक चीज़ें जो है वो नाकाबिल बर्दाश्त भी होती हैं, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें हैं, अगर आप यूट्यूबर हैं और आप मर्द यूट्यूबर हैं, देखें यूट्यूबर औरत हो मर्द हो सारे फेलो यूट्यूबर हैं, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें जो हैं वो नामुनासिब हैं, वो नहीं होना चाहिए। लेकिन क्या है, ये सिलसिला तो रुकने का नाम ही नहीं लेता। अच्छा जनाब, अब क्या है, आप जो हैं अपने सब्सक्राइबर के घर में बैठ गई जाकर और फिर सोफ़े पर आपने दोबारा कंटिन्यू किया। आपने कहा है कि किसी ने कहा था और किसी ने किसने, मतलब एक तरफ आप कहती हैं कि dd के साथ जितने भी जुड़े लोग हैं ना, उनकी आप दिल से इज़्ज़त करती हैं और ऑफ कैमरा आपसे सब बहुत अच्छे से मिलते हैं, पता नहीं ऑन कैमरा सबको क्या हो जाता है। किसकी जानिब इशारा था आपका? क्या Fatima की जानिब? क्या Fatima आपके साथ बहुत अच्छे से मिलती हैं या फिर बीबी आपसे बहुत अच्छे से मिला है या फिर जो आपके ससुर साहब हैं वो आपसे बहुत अच्छे से मिले हैं? आखिर वो कौन-सा रिश्ता है ससुराली नया वाला जो आपके साथ बहुत अच्छे से मिलता है? आपने एक और यहाँ ना लोगों को रिएक्शन के लिए पॉइंट दे दिया और बड़ी चालाकी के साथ आपने ये पॉइंट ब्रेक किया। फिर आपने कहा कि आप किसी को कुछ नहीं कहती, किसी की पर्सनल लाइफ में आप दखल अंदाज नहीं होती। तो बीबी आप किसी सब्सक्राइबर के घर हैं, आपको यहाँ पर अपने हस्बैंड को समझाना चाहिए था कि मियाँ जी यहाँ बैठकर रिएक्शन ना दो, रिएक्शन किसी और के घर पर बैठकर अपनी पहली बीवी के हवाले से, अपनी एक्स के हवाले से एटलीस्ट यहाँ बैठकर मत दो, थोड़ी देर के लिए खामोश हो जाओ, यहाँ से निकल चलते हैं या फिर किसी पार्क में चले जाते या फिर किसी और जगह सड़क पे बैठ जाते, वहाँ जाकर रिएक्शन दे लेते। एटलीस्ट किसी अनजाने के घर में बैठकर इस तरह से जिक्र करना क्या ये मुनासिब था? आप मुझे ये बताइएगा। खैर आप क्या बताएंगी? आपने कहा कि अब जो है dd वो बहुत परेशान है, उसके ऊपर डेली नया इल्ज़ाम लग रहा है। ये तो मैं भी देख रही हूँ कि जिस दिन से dd की जो शादी हुई है ना, पता नहीं कहाँ-कहाँ से उसके स्कैंडल्स अचानक निकल के आ रहे हैं, जो कि पहले सारे जो हैं वो सोए हुए थे। एकदम से कोई आदमी ना हंड्रेड परसेंट रॉन्ग नहीं हो सकता है, कुछ ना कुछ जो है उसको बदनाम करने की कोशिश भी है, है ना? क्योंकि ये जितना बुरा दिखाई देगा, ये जितना ज़्यादा बदनाम दिखाई देगा, उतना ज़्यादा जो सिंपैथी है वो इसकी रियल वाइफ के साथ जाएगी, नो डाउट इन इट। फिर आपने कहा कि अब ये रोते हैं तो इन आंसुओं का हिसाब मैं किससे लूँ, आपने अपनी भवें उचकाईं। तो जी आप किससे हिसाब लेंगी? आ, हिसाब लेने से बेहतर ये नहीं है कि आप अपनी ज़िंदगी में व्लॉगिंग करें, रिएक्शन जो है उसको छोड़ दें, तू तुकार को छोड़ दें, सवाल जवाब को छोड़ दें। एक तरफ से खामोशी होगी, दूसरा जो है ऑटोमेटिकली चुप हो जाएगा, बात ख़त्म। लेकिन नहीं जी, अगर ये सिलसिला स्टॉप हो गया तो फिर आगे जाकर जो अफ़साने हैं वो कैसे बनेंगे, है ना? ये वाला मसला है। दूसरी मैं यहाँ पर थोड़ी-सी बात Ayesha के हवाले से करना चाहूँगी। जो Ayesha हैं, Ayesha आप इतनी बुरी तरह से ना जो दो दिन के अंदर तग़य्युर आया है, चेंजेस आए हैं और don't know आपकी और Fatima की क्या डील हुई है, क्योंकि आपको याद होगा यहाँ पर मैं आपको याद दिला देती हूँ और Fatima आपको भी याद दिला रही हूँ, आप भी गौर से सुनिएगा कि जब नजमा ने यहाँ पर आके कहा था और मामू ने आकर कहा था कि Fatima बेटी ने Ayesha के साथ क्या किया था, Ayesha का घर भी तोड़ा था और इस इस तरह की बातें जब सामने आई थी तो मामू के तो आप लोगों ने कपड़े उधेड़ डाले थे। वो तो मैं परेशान होती हूँ जब मामू नैनू के घर में नज़र आते हैं कि मामू ये वही दर्जी है ना जिनके हवाले से आप लोगों ने अजीबो-गरीब अफसाने मशहूर किए थे कि वो हाफ ड्रेस में बैठकर कपड़े सिलाई करते हैं। मगर अल्लाह का शुक्र जो है वो पूरे जो है ना कंप्लीट ड्रेस कोड में बैठे कपड़े सिलाई कर रहे होते हैं, तो ये वाली चीज़ है। खैर फिर क्या था, यहाँ पर जो dd है हम्म, उसने इस टाइम आकर Fatima को सिक्योर किया था और नजमा और Ayesha दोनों को खरी खरी सुनाई थी कि ख़बरदार जो एक लफ्ज़ भी Fatima के ख़िलाफ़ बोला, यानी जो Fatima है उनके हक़ के लिए आवाज़ उठाई थी और कहा था Fatima पर इस तरह के इल्ज़ाम ना लगाओ और मामू को भी कहा था कि जो Fatima है भूल गए वो आपकी कितनी खिदमत किया करती थी और आपने इस तरह से ये सिला दिया है। मतलब ये सारी चीज़ें dd की जानिब से आई थी। जो एक शौहर को करना चाहिए, अपनी बीवी को प्रोटेक्ट करना चाहिए, उसने Fatima को प्रोटेक्ट किया था। और आज भी ये हम देख रहे हैं कि जो dd है वो Fatima के ऊपर कोई गलत इल्ज़ाम नहीं लगा रहा। मतलब यही छोटे-मोटे जो घरेलू झकझक भकभक है ना कि तुमने ये किया, मैंने वो किया, तुमने इसका साथ नहीं दिया, तुमने उसको बच्चा नहीं समझा, ये सारी बातें चल रही हैं। लेकिन Fatima के किरदार पर या सुमैरा के किरदार पर एक लफ्ज़ इस बंदे ने नहीं बोला है। तो ये सारी चीज़ें जब मैं देखती हूँ तो मैं सोचती हूँ यहाँ पर कि अचानक से जो Ayesha हैं उनकी हमदर्दियाँ Fatima के साथ कैसे हो गई हैं ना, इतनी ज़्यादा हमदर्दियाँ हो गई कि वो Fatima को अगर dd कह रहा है कि Fatima तुम्हारा इंसाफ जो है वो अल्लाह करेगा और तुमने अच्छा नहीं किया और आठ दिन के अंदर अंदर बच्चा यहाँ होना चाहिए वापस और मैं छोड़ के गया था बच्चे को, तो फिर ये Fatima जाने और dd जाने, इसकी टेंशन Ayesha क्यों ले रही है, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा। और Ayesha और Fatima एक टीम क्यों दिखाई दे रही हैं इधर, ये वाली चीज़ मुझे समझ नहीं आ रही। दूसरा मुझे ये समझ में नहीं आ रहा, Ayesha का मैंने लेटेस्ट वीडियो देखा था जिसमें वो कह रही थी जो भी उनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए थे मिसकैरेजेस के हवाले से, वो तमाम तर चीज़ें उन्होंने एक्सप्लेन की और जो बीना बाजी हैं उनको इसमें घसीट लिया और उनको कहा कि जो अभी भी इनके घर औलाद नहीं है तो उसका रीज़न भी यही लोग हैं, इन लोगों ने जो आपको बहुत बड़ी तकलीफ़ में मुब्तला कर दिया है, परेशानी में मुब्तला कर दिया है।
और इस वजह से आपके यहाँ औलाद नहीं हो रही है। तो ये आपने रीज़न दिया है। बहरकैफ़ ये भी ज़ुबानी कलामी बातें हैं ना, क्योंकि देखें इल्ज़ाम है जब तक कोई चीज़ अ, अ, कोई टेस्ट या कोई रिपोर्ट सामने ना आ जाए और जब इल्ज़ामात लगते हैं तो हर लेवल जो है ना वो क्रॉस होता है। आप उस पे इल्ज़ाम लगाएँगी, वो आप पे इल्ज़ाम लगाएगा। अब तक ये चीज़ें जो हैं वो कवर हुई हुई थी। फिर आपने कहा तुम गलीज़ इंसान हो, बेग़ैरत, तुम्हें हया नहीं है, तुम्हें शर्म नहीं है, तू औरतों की इज़्ज़त नहीं करता है, तू औरतों पे इल्ज़ाम लगाता है, तू ये करता है, तू वो करता है। तो मैं Ayesha आपसे फिर सवाल करती हूँ कि जो आपका भाई है, जिसने सितारा पर इल्ज़ाम लगाया, उसने क्या किया? वो क्या करता है? उसने आकर यहाँ औरतों को कितनी गालियाँ दी। बहुत सारे रिएक्शन चैनल्स हैं जिनको उसने ख़राब-ख़राब इल्ज़ामात में मुलव्विस किया। तो उस इंसान के साथ आपकी गैरत ने कैसे गवारा किया कि आप उसको भाई-भाई कहती हुई उसके घर जो है बैठी रहीं और भाई के साथ खाना खाया, भाई के साथ व्लॉगिंग की और उस भाई की बीवी ने जो किया, फिर आपको वो कैसे सब कुछ राइट लगता है? अगर अभी आपके साथ या कुछ अगर Fatima के साथ आपको लगता है या रिएक्शनिस्ट के साथ dd गलत ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपका भाई कौन-सा दूध का धुला है? वो तो सुपर डुपर बल्कि सुपर डुपर से भी कहीं आगे की चीज़ है। जो इल्ज़ाम उसने सितारा के सर लादा, उसको रुसवा किया। आपकी जो अम्मी हैं स्टेप मदर, उनको कितना रुसवा करवाया पूरी दुनिया में, अब तक रुसवा करवा रहे हैं। फिर क्या है जनाब, बहुत सारी चीज़ें हुई हैं यहाँ पर, तो ये सारी चीज़ें आप कैसे भूल जाती हैं Ayesha? और बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं कहना चाहती हूँ, वीडियो बहुत लंबी हो गई है, फ़िल वक़्त इतना ही, बाद में बात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।